नमस्कार, नमस्ते, राधे राधे साथियों। इस क्लास में जो हम लोगों ने एक सीरीज शुरू की थी शुरुआत में, जिसमें हम लोग आर ओ ए आर ओ में जितने भी pyq हैं उन सबको कंप्लीट कर रहे थे, तो उसका एक हिस्सा बचा हुआ था साइंस का और एक था इकोनॉमी का। तो उस हिस्से को हम लोग अब कंप्लीट करेंगे। तो उस हिस्से के तहत सबसे पहले हम लोग भौतिक विज्ञान फिजिक्स को लेके चलेंगे। तो नए तरीके से समझने का प्रयास करेंगे, कुछ ट्रिक्स का भी सहारा लेंगे और जो भी चीज़ें लगेंगी कि अपडेट होने वाली हैं तो उनको अपडेट करते चलेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रकाश वर्ष है वह वर्ष जिसमें फरवरी उनतीस दिनों की होती है। दूसरा, वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है। तीसरा, वह समय जो सूर्य की किरणें पृथ्वी तक पहुंचने में लेती हैं। चौथा है वह समय जिसमें अंतरिक्ष यान पृथ्वी से चंद्रमा तक पहुंचने में पहुंचता है। तो दोस्तों, प्रकाश वर्ष एक मात्रक है काहे का? दूरी का, खगोलीय दूरी का, ऐसी दूरी जिसे प्रकाश एक वर्ष में तय करता है। तो विकल्प बी जो है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। इसका ये वाला हिस्सा भी आपको रट लेना है। एक प्रकाश वर्ष जो है वो nine point four six into ten to the power fifteen metre होता है। प्रकाश वर्ष मात्रक है, ऊपर ही देख चुके हैं काहे का, दूरी का। अगला, माप की कौन सी इकाई को पॉइंट थ्री नाइन से गुणा करने पर इंच प्राप्त होता है? हम सभी जानते हैं एक centimetre equal to zero point three nine. तो सेंटीमीटर को जब पॉइंट थ्री नाइन से गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, इंच हमको प्राप्त हो जाएगा। तो इस, इस तरह से ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। एक नैनोमीटर कितने सेंटीमीटर के बराबर होता है, क्योंकि चारों विकल्पों में सेंटीमीटर दिया है। तो हम सभी जानते हैं कि एक नैनोमीटर जो है वो ten to the power minus nine metre के इक्वल होता है। अब हमको क्या करना है, इस वाले मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। तो क्या करेंगे, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, तो इसमें हम क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ten to the power minus nine multiplied by ten to the power टू, सौ को दस की घात दो लिख सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, जब हम इसको हल करेंगे तो पाएंगे जब आधार समान होता है तो घातें जुड़ जाती हैं, किसमें, गुणा में। तो माइनस नौ और प्लस का टू किसके बराबर हो जाएगा, माइनस का सेवन। तो इस तरह से एक नैनोमीटर जो है ten to the power minus seven centimetre के बराबर हो जाएगा। फिर ताप के निम्नलिखित में से किस पैमाने में ऋणात्मक मान नहीं होता है? सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन, र्यूमर। तो दोस्तों केल्विन में ऋणात्मक मान नहीं होता है। जीरो जो है वो किसके बराबर होता है, दो सौ तिहत्तर केल्विन के। तो इससे जाहिर होता है कि केल्विन में ऋणात्मक मान नहीं होता है। तो विकल्प सी सही उत्तर हो जाएगा। ऊष्मा की इकाई निम्नलिखित में से कौन नहीं है? सेंटीग्रेड, कैलोरी, अर्ग या फिर जूल। तो दोस्तों सेंटीग्रेड जो है वो ऊष्मा की इकाई ना होकर टेम्परेचर की इकाई है, याद रखिएगा। बाकी कैलोरी और ये तीनों जो इकाइयाँ हैं, जो यूनिट हैं, वो ऊष्मा की हैं, हीट की हैं। कैलोरी दोस्तों वर्क, कार्य की भी, माफ़ कीजिएगा, जूल जो है वो कार्य का भी मात्रक होती है, कार्य वर्क। भौतिक राशियां दी गई हैं और उनकी इकाई दी गई है, मैच करना है। त्वरण दोस्तों इसकी यूनिट क्या होती है, मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। बल दोस्तों, बल की यूनिट न्यूटन होती है। किए गए कार्य की यूनिट ऊपर बता चुका हूँ जूल होती है, और बचा है आवेग तो उसकी यूनिट न्यूटन सेकेंड हो जाएगी। तो इस तरह से ऑप्शन डी सही हो जाएगा। फिर से मैच करना है। वाट जो है दोस्तों वो शक्ति का मात्रक है। नॉट, नॉट जो है वो समुद्री जहाज की गति का मात्रक है, और नॉटिकल मील जो है वो नौ संचालन में इस्तेमाल किया जाता है, और कैलोरी ऊष्मा की मात्रक है या फिर इकाई है। तो इस तरह से जब मैच कराएंगे तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। डॉब्सन इकाई निम्नलिखित में से क्या मापा जाता है डॉब्सन इकाई से? ओजोन सांद्रता, ऊष्मीय चालकता, भूमि की नमी या फिर विकिरण। तो ओजोन की सांद्रता को डॉब्सन से मापा जाता है, डॉब्सन में मापा जाता है। ओजोन आप सभी जानते हैं ओ थ्री, और ये जो है समताप मंडल में पाई जाती है, समताप मंडल। और पृथ्वी पर आने वाली घातक यूवी रेज को रोकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से सूची एक को सूची दो से मिलाना है। उपकरण दिए गए हैं और उनकी राशि जिसको वो मापते हैं। तो अमीटर से किसे मापा जाता है? धारा को, इलेक्ट्रिसिटी को। हाइग्रोमीटर से किसे मापा जाता है? सापेक्ष आर्द्रता को। स्प्रिंग तुला से तो सभी जानते होंगे, वेट को मापा जाता है, भार को। बैरोमीटर से एयर प्रेशर मतलब दाब को मापा जाता है। और अचानक से ताप वायु दाब का गिर जाना जो है दोस्तों, वो काहे का सूचक होता है? ये क्वेश्चन ज्योग्राफी में आपसे पूछा गया है। निम्नलिखित में से किसे 1500 डिग्री सेल्सियस से अधिक ताप मापन हेतु प्रयोग में लाया जाता है? चिकित्सीय थर्मामीटर, ताप वैद्युत युग्म थर्मामीटर या प्लेटिनम प्रतिरोध थर्मामीटर या फिर पायरोमीटर। तो पायरोमीटर को दोस्तों 1500 डिग्री सेल्सियस या फिर इससे अधिक तापमान को मापने में इस्तेमाल किया जाता है। इवन जो सूर्य का टेम्परेचर है उसको भी इसकी मदद से मापा जा सकता है, पायरोमीटर। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? थर्मोरेजिस्टर इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर होता है, संधारित्र ये भी थर्मामीटर होता है, या फिर बाईपोलर जंक्शन ट्रांजिस्टर दिष्टकारी जंक्शन डायोड आवर्धक की तरह कार्य करता है। तो ये तीनों गलत हैं दोस्तों, केवल एक सही है। कौन सा? थर्मोरेजिस्टर जो है दोस्तों वो इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर की भांति काम करता है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। रडार उपयोग में लाया जाता है प्रकाश तरंगों द्वारा वस्तुओं का पता लगाने में, ध्वनि तरंगों को परावर्तित कर वस्तुओं का पता लगाने में, रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में, वर्षा करने वाले बादलों का पीछा करने में। तो रडार की फुल फॉर्म दोस्तों क्या होती है? शॉर्ट फॉर्म होती R A D A R, radar. R A का मतलब होता है रेडियो, डी का मतलब होता है डिटेक्शन, ए का मतलब होता है एंड, आर का मतलब होता है रेंजिंग। तो आर ए का मतलब रेडियो, तो इसका मतलब रेडियो वेव्स का इस्तेमाल होता है। डिटेक्शन मीन्स पहचान होती है, रेंज की पहचान होती है, उस रेंज में कितनी वस्तुएं हैं। तो रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने में रडार का इस्तेमाल होता है। तो इस तरह से आंसर सी सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की ओर झुक जाता है, पीछे की ओर। अब ट्रेन में बैठा कोई व्यक्ति यहाँ पर स्थिर है सीट ट्रेन में, और यहाँ पर बैठा तो उसका निचला हिस्सा जो है वो स्थिर है, ठीक है। तो ये जो स्थिर है तो ये स्थिरता का जड़त्व इसको कहते हैं। जड़त्व का मतलब अवस्था परिवर्तन का विरोध। यदि कोई वस्तु गतिमान अवस्था में है तो वो गतिमान ही रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल आरोपित ना किया जाए, और यदि स्थिर अवस्था में है तो वो स्थिर ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल, एक्सटर्नल फोर्स ना आरोपित किया जाए। तो यहाँ पर ट्रेन स्थिर है तो स्थिरता का जड़त्व है। अब जैसे ही ट्रेन चलेगी तो ये यात्री का जो निचले नीचे वाला हिस्सा, ये यात्री बैठा है, इसका ये जो नीचे वाला हिस्सा ये ट्रेन के साथ जाएगा। जब ये हिस्सा आगे जाएगा तो ये मुंडी वाला हिस्सा जो है ये पीछे की ओर जाएगा, क्योंकि न्यूटन का एक थर्ड लॉ है एक्शन रिएक्शन वाला, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। यदि इधर जितना बल लगेगा तो ये निश्चित है कि उतना ही बल दूसरी ओर भी लगेगा। तो ये बल इधर लगता है तो दूसरा बल इधर लगेगा, और क्या होगा, उसका सिर जो है वो पीछे की ओर चला जाएगा। तो इसको कहते हैं स्थिरता का जड़त्व। इसी वजह से उसको झटका लगेगा। तो आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। प्रत्येक क्रिया के लिए एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, यह नियम दिया था किसने? एक्शन रिएक्शन फोर्स किसने दी? एक्शन रिएक्शन लॉ किसने दिया था? क्रिया प्रतिक्रिया नियम न्यूटन ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिप-, प्रतिपादन किसने किया था? तो न्यूटन ने किया था। कहा कि दो पिंड हैं ए और बी, इनके मास यदि एम वन है और दूसरे का एम टू है और इनके बीच की दूरी आर है, तो इनके बीच जो आकर्षण बल लगेगा वो जो है एम वन, एम वन और एम टू जो इनके द्रव्यमान है उनके डायरेक्टली, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, और जो इनके बीच की दूरी है उन उसके स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। जब ये प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटाएंगे तो क्या होगा, एक कांस्टेंट लग जाएगा। तो अंत में जो फार्मूला निकल के आएगा F equals to G M one M two upon R square. यहाँ पर जी जो है वो कांस्टेंट होता है। तो यही फार्मूला जो है न्यूटन ने दिया था। ये देखिए इन लोगों ने भी उसी तरह से बताया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई जहाज नदी से निकलकर सागर में प्रवेश करता है तो वह कुछ ऊपर उठ जाता है। जिन लोगों को लग रहा है कि प्रोसेस जो है बताने का वो स्लो है, तो आपके लिए सुविधा दी गई है कि दो की स्पीड पे देख लीजिए। लेकिन एक बात याद रखिए, जितना कंटेंट आप एक घंटे में या जितना भी समय इस वीडियो में लगेगा आप तैयार कर लेंगे, उतना कंटेंट आप बैठ के नहीं कर पाएंगे। आप आजमा के देख लीजिएगा, दो तीन घंटे लगाएंगे कम से कम। जब कोई जहाज नदी से निकलकर सागर में प्रवेश करता है तो वह कुछ ऊपर उठ जाता है। कारण क्या है? अब जैसे कारण हो तो एक सवाल अंदर से पैदा करिए, क्योंकि सागर के जल का घनत्व नदी के जल के घनत्व से अधिक होता है। आप सभी जानते हैं कि सागरीय जल की लवणता अधिक होती है, मतलब वो खारा होता है। खारा होने की वजह से उसका घनत्व ज़्यादा होता है और घनत्व ज़्यादा होने की वजह से कोई भी चीज़ उसमें कम डूबेगी, सामान्य जल की अपेक्षा कम डूबेगी। तो जहाज क्या है दोस्तों, सामान्य जल में था और जैसे ही खारे वाले में पहुंचा तो एकदम ऊपर उठ गया। तो इस तरह से कथन और कारण दोनों सही हैं। कारण जो है वो कथन की व्याख्या भी करता है। तो आंसर जो है वो ऑप्शन ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है? ऐसी राशि जिससे किसी पिंड की गति, गति और दिशा, माफ कीजिएगा, परिमाण और दिशा दोनों का ज्ञान होता है, वो सदिश राशि होती है। तो समय, चाल और दूरी, इनमें परिमाण तो है दोस्तों, कोई ना कोई वैल्यू तो निकल के आएगी, जैसे दो बजा तीन बजा, लेकिन कोई दिशा नहीं इनमें मिल रही है, तो दिशा नहीं मिल रही, तो ये क्या है? ये अदिश राशि है। यही चाल के साथ भी है और यही दूरी के साथ भी है। लेकिन विस्थापन, विस्थापन का मतलब कोई एक पिंड जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पे जा रहा है। जब एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाएगा तो किसी दिशा में जाएगा, मान लिया दो किलोमीटर जाएगा या तीन किलोमीटर जाएगा, ये तो हो गया इसका परिमाण। और जिस दिशा में जाएगा, ईस्ट या वेस्ट या नॉर्थ या साउथ, वो क्या हो गई, वो उसकी दिशा हो गई। तो इस तरह से जो विस्थापन है वो एक सदिश राशि है। दो समान द्रव्यमान की वस्तुओं की गतिज ऊर्जाओं का अनुपात चार अनुपात नौ है, उनके वेगों का अनुपात क्या होगा? तो दोस्तों आप सभी जानते हैं गतिज ऊर्जा का फार्मूला क्या होता है, K equal to half M B square. अब यहाँ पे कहा गया है कि दो वस्तुएं हैं, तो हम इस फार्मूले को दो रूपों में लिखेंगे। जैसे कोई एक वस्तु है के वन जिसकी काइनेटिक एनर्जी है, उसका फार्मूला क्या हो जाएगा, half M B one square. ऐसे ही हमको अनुपात दिया है यहाँ पर, गतिज ऊर्जाओं का अनुपात। अब निकालना क्या है, वेगों का अनुपात। तो इसको नीचे लिखेंगे K two equals to half M B two square. अब इसको भाग कर देंगे, उसी तरह से हम लोग कर ही रहे हैं। तो क्या होगा, हाफ एम से हाफ एम मर जाएगा, तो K one upon K two equal to क्या होगा, B one square upon B two square, इतना बचेगा। K one upon K two equal to B one upon B two square. इसका पूरे का स्क्वायर कर देते हैं हम लोग। और दिया क्या है दोस्तों, के वन अपान के टू, देखिए ऊर्जाओं का अनुपात दिया है, तो यहाँ पर के वन और के टू की वैल्यू हम लोग पुट कर देंगे, तो चार बटा नौ बराबर B one upon B two का होल ऑफ स्क्वायर। अब इधर से स्क्वायर हटेगा तो इधर अंडर रूट लग जाएगा, और जैसे ही अंडर रूट को हल करेंगे तो चार का कितना हो जाएगा दो, और नौ का कितना हो जाएगा तीन। तो ये जो देखिए इधर से स्क्वायर हट गया, तो B one upon B two क्या है, उनके वेगों का अनुपात हो गया ना। तो B one upon B two कितना हो जाएगा, टू बाई थ्री। तो आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। निम्नलिखित में से, कलर चेंज करते हैं तो मज़ा ज़्यादा आएगा। निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर रॉकेट काम करता है? आवोगाद्रो परिकल्पना, ऊर्जा संरक्षण, बर्नौली प्रमेय या फिर संवेग संरक्षण। तो दोस्तों रॉकेट जो है वो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है। जो थ्रस्ट निकलता है ना वो नीचे के लिए निकलता है, और क्या होता है उतना ही फोर्स ऊपर के लिए लगता है, तो वो क्या होता है ऊपर बढ़ता चला जाता है। तो आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। मोबाइल तथा ऑटोमोबाइल ने भारतीयों, विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों के सामाजिक जीवन में निम्नलिखित में से किसके संबंध में एक क्रांति ला दी है? लोगों के आवागमन के संबंध में दोस्तों ऑटोमोबाइल ने क्रांति लाई है। तमाम वाहन चलने लग गए हैं तो लोगों के बीच की दूरियां कम हुई हैं, कहीं से भी कहीं आसानी से जा सकते हैं। लोगों के जुड़ाव के संबंध में ये कथन भी ठीक है। लोगों की संवेदनशीलता के संबंध में जी नहीं, लोगों के जुड़ाव के संबंध में दोस्तों मोबाइल भूमिका निभा रहा है। वो बात अलग है कि घर में माता पिता या भाई बहन के बीच की दूरियाँ बढ़ रही हैं और कोई बाहर सौ किलोमीटर, हज़ारों किलोमीटर की दूरी पर बैठा व्यक्ति आपका दोस्त हो जा रहा है, आपका जो भी हो जा रहा है, तो वो आपका नज़दीकी हो जा रहा है और जो अपने वो दूर होते चले जा रहे हैं और धीरे धीरे एक प्यार का कारोबार बनता चला जा रहा है। और अंत में क्या, वही धोखा। तो ये सब लोगों का जुड़ाव तो बढ़ा है, लेकिन संवेदनशीलता में वृद्धि नहीं, बल्कि संवेदनशीलता घट गई है। नहीं मतलब कि पापा क्या कर रहे हैं, नहीं मतलब कि भाई क्या कर रहा है, घर पे आए बस निकाला मोबाइल, खटर पटर किया और बस खाना वाना खाया, फिर सो गए। समय जो है रिश्तों को नहीं देना चाहते, फेसबुकिया जीवन ज़्यादा जीने लगे हैं। तो सुधार लाइए। निम्नलिखित देखो, ये जो फेसबुक वगैरह है, इस सब पर समय देकर यदि करोगे प्यार का कारोबार तो जीवन हो जाएगा बंटा धार। और यदि यही समय अपने माता पिता को, अपने भाई बहन को, अपने लक्ष्य को दे दोगे तो नैया हो जाएगी पार। तो ध्यान दीजिए इन सब चीज़ों पर, अपने ईश्वर को भी मत भूलिए। निम्न में से कौन सा पेट्रोलियम परिष्करण का उत्पाद है? पेट्रोल, चारकोल, कोयला, एस्फाल्ट। तो एस्फाल्ट जो है वो बाई प्रोडक्ट है किसका? पेट्रोलियम परिष्करण का। आप सभी जानते हैं कच्चे तेल को जब रिफाइन किया जाता है तो कुछ बाई प्रोडक्ट निकलते हैं, उप उत्पाद। जैसे ग्रीस हो गया, वाहनों में इस्तेमाल किया जाता है, जो लोग साइकिल चलाते होंगे उनकी चेन पे लगता होगा। और केरोसिन जो कि अब बंद हो गया है, ऐसे ही कई और उप उत्पाद हैं, तो उनमें से एक है एस्फाल्ट, बाकी सब जो हैं बाई प्रोडक्ट नहीं है। तो इस तरह से आंसर जो है वो ऑप्शन डी हो जाएगा। एक भारहीन गुब्बारे में 200 ग्राम जल भरा गया है, इसका जल में भार क्या होगा? दोस्तों 200 ग्राम जल भरा गया है, कोई चीज़ जल में जब छोड़ी जाती है तो वह अपने द्रव्यमान के बराबर ही जल को हटाती है चारों तरफ से। और ये गुब्बारा है दोस्तों भारहीन है, तो 200 ग्राम जल भरा है इसमें तो अपने बराबर ही जल को हटाएगी। तो इस तरह से उसका नेट जो भार हो जाएगा वो शून्य हो जाएगा। तो आंसर जो है वो ऑप्शन ए हो जाएगा। तंतु प्रकाशिकीय पूर्ण आंतरिक परावर्तन सिद्धांत पर आधारित हैं। ऑप्टिकल फाइबर की बात हो रही है, पहला कथन ठीक है।
प्रकाशिक तंतु संचार तंत्र में ऊर्जा उपभोग अत्यधिक कम होता है, ये बात भी ठीक है, ऊर्जा का नाश कम होता है। प्रकाशिक तंतु संचार रेडियो आवृत्ति अवरोध से मुक्त होते हैं। ऑप्टिकल फाइबर दोस्तों ट्यूब्स होती हैं जिनमें पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है और जो प्रकाश की ऊर्जा है, प्रकाशीय ऊर्जा, उसका क्षय नहीं होता है। तो सिग्नल जो है प्रकाश वाले वो दूर तक पहुंचाए जाते हैं, आसानी से पहुंच जाते हैं इसी ट्यूब के माध्यम से। तो इंटरनेट जो है वो सुलभ हो जाता है। चौथा क्या, भारत में प्रकाशिक तंतु के निर्माण में रिलायंस उद्योग समूह उद्योग समूह संबद्ध है। तो यही कथन गलत है दोस्तों, बाकी तीनों कथन ठीक है, वन टू थ्री। तो इस तरह से ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और रिलायंस के बजाय स्टरलाइट कंपनी जो है वो ऑप्टिकल फाइबर का निर्माण करती है। फिर से क्वेश्चन एक ऑप्टिकल फाइबर से है। ऑप्टिकल फाइबर जिस सिद्धांत पर काम करता है वह सिद्धांत है पूर्ण आंतरिक परावर्तन या फिर पूर्ण आभ्यंतर परावर्तन। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। मारीचिका का बनना उदाहरण है अपवर्तन का, परिक्षेपण का, कुल आंतरिक परावर्तन का या विवर्तन का। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। मारीचिका क्या है? जब आप गर्मियों के दिनों में, जैसे मैं ये तो नहीं कहता कि आप थार के मरुस्थल में गए होंगे, लेकिन आप अपने भूड़ वाले खेत पे ज़रूर गए होंगे जहाँ रेत ज़्यादा होती है, तो देखा होगा वहाँ दूर दूर तक पानी नहीं होता है। तो जैसे जैसे आप चलते हैं, थोड़ा ज़्यादा चलना पड़ जाए आपको, तो एक भ्रम होने लगता है कि कुछ दूरी पर पानी है, लेकिन जब आप वहाँ पर पहुँचेंगे तो आपको पानी नहीं मिलेगा। ऐसी ही कंडीशन आप देखिए जब गर्मी में दोपहरी में खूब कड़क धूप होती है और आप रोड पे जा रहे होते हैं बाइक से, तो आप देखेंगे कि आपसे कुछ दूरी पर रोड पर आपको ऐसा लगेगा कि पानी फैला हुआ है, लेकिन जैसे ही नज़दीक पहुंचेंगे वहाँ कुछ नहीं। ऐसा ही फिर आगे बढ़ेंगे फिर दिखेगा। तो ये पूरा इफेक्ट जो है वो मारीचिका का होता है, इसको मारीचिका कहा जाता है। तो इसमें कारण क्या है इसके पीछे? कुल आंतरिक परावर्तन। तो आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आकाश नीला दिखाई पड़ता है क्योंकि नीले प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, लाल प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, नीले प्रकाश का वातावरण में अवशोषण सबसे कम होता है। आप सभी जानते हैं नीले प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो कम होती है, लैम्डा, और जो लाल कलर है उसकी तरंग दैर्ध्य अधिक होती है। तरंग दैर्ध्य का मतलब ये है कि उसको संगठित रहने की क्षमता, जो लाइट है, जो बीम है लाइट की, संगठित रहने की क्षमता जितना ज़्यादा संगठित रहेगी, फैलेगी कम, तो कहा जाएगा कि उसकी तरंग दैर्ध्य ज़्यादा है। तो ये चीज़ लाल के अंदर ज़्यादा होती है। लाल वाली जो लाइट होती है वो फैलती नहीं है, इसीलिए उसका इस्तेमाल सिग्नल में किया जाता है, दूर तक पहुंच जाती है। आपने देखा भी होगा बचपन में मेले से टॉर्च लेके आए होंगे, जिसमें अलग-अलग वाली जो आगे लेंस लगा देते थे वही आगे सामने दिखाई देता था, और उसको निकाल के क्या करते थे, दूसरों के मुंह पे लंबी मारते थे। मान लीजिए कि 600-700 मीटर तक चली जाती थी, तो पता ही नहीं लगता था कि आती किधर से थी। आप लोगों ने देखी भी होगी। तो लाल रंग का इस्तेमाल जो है इसीलिए, क्योंकि उसकी जो उसकी जो वेवलेंथ है लैम्डा वो अधिक होती है, मतलब प्रकाश कम फैलता है, तो उसका इस्तेमाल सिग्नलिंग सिस्टम में किया जाता है। लेकिन नीला प्रकाश वो फैल जाता है, और आप जानते ही हैं कि वायुमंडल में छोटे-छोटे गैसों के कण होते हैं, ये और उनको फैला देते हैं, तो जो प्रकाश, जो आसमान है दोस्तों, वो नीला दिखाई देने लगता है इसी कारण। तो आंसर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा। ऐसे ही दोस्तों सूर्योदय और सूर्यास्त के समय जब सूर्य की किरणें सर्वाधिक दूरी तय करती हैं, आप सभी जानते हैं सूर्य जो है कहीं पर उग रहा है तो वो हमसे ज़्यादा दूरी पे होता है, बजाय जब वो उग जाता है उसके, तो क्या होता है, बाकी सब किरणें जो हैं, सात किरणें निकलती हैं, उन सातों को सात जो सातों के साथ होती हैं उनमें से केवल एक ही हम तक पहुंचती है। कौन सी? लाल वाली, क्योंकि उसकी तरंगदैर्ध्य लैम्डा अधिक होती है, वो कम फैलती है। बाकी सब जो हैं वो प्रकीर्णित हो जाती हैं, जो वायुमंडल में कण होते हैं उनके द्वारा प्रकीर्णित हो जाती हैं। तो इसीलिए सूर्यास्त के समय सूर्य हमको लाल दिखाई देता है और सूर्य उदय के समय भी हमको लाल दिखाई देता है। अगला, आकाश के नीला दिखने का कारण प्रकाश का कम प्रकीर्णन इंद्रधनुष के सात रंगों का कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। सूर्योदय के समय सूर्य लाल दिखने का कारण है प्रकाश का प्रकीर्णन। तो इंद्रधनुष वाला जो कथन है वो सही नहीं है, ये रंगों के विक्षेपण के कारण होता है। जो वर्षा की बूंदों में जो सूर्य का प्रकाश होता है वो वर्ण विक्षेपण के कारण दोस्तों हमको इंद्रधनुष की तरह दिखाई देता है। बाकी नीला भी हमको प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण दिखाई देता है और सूर्य का लाल भी होना प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही दिखाई देता है। तो इस तरह से कथन एक और तीन सही हो जाएंगे, दूसरा वाला गलत हो जाएगा, ये वाला। अगला क्वेश्चन, जल में वायु का बुलबुला जिसकी भांति व्यवहार करेगा वह क्या है? अब दर्पण की भांति तो काम नहीं करेगा, तो दर्पण वाला काट दीजिए, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण दोनों काट दीजिए। वायु का बुलबुला ऊपर तो दोस्तों जैसे गोल होता है तो उत्तल लेंस की तरह काम करता है, लेकिन जब वो पानी में जाएगा तो उत्तल के बजाय अवतल लेंस की भांति काम करने लगेगा। ऐसा मान के चलिए पानी का अपवर्तनांक ज़्यादा होता है जब ये बुलबुला ऊपर गोल है, अब जब ये नीचे जाएगा तो इस पर पानी का कुछ प्रेशर भी पड़ेगा, तो ये गोल ना होकर कुछ इसकी आकृति बदलने लगेगी, तो ये अवतल आकृति का हो जाएगा, तो ये अवतल लेंस की भांति काम करने लगेगा। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? बहुत बच्चा सवाल है। जितना आपका, आपकी ऊंचाई है उसकी ऊंचाई की आधी ऊंचाई का आपका दर्पण होना चाहिए, तब आपका पूरा प्रतिबिंब दिखाई देगा। तो इस तरह से ऑप्शन बी सही हो जाएगा। दृश्य वर्णक्रम में सबसे कम तरंगदैर्ध्य वाला रंग कौन सा है? लाल, पीला, नीला या बैंगनी? तो आप सभी जानते होंगे कि सबसे कम तरंगदैर्ध्य वाला जो रंग है वो बैंगनी है। विबग्योर, बी आई विबग्योर। इसी क्रम में दोस्तों तरंगदैर्ध्य निर्धारित की जाती है। सबसे कम वायलेट, फिर इंडिगो मतलब जामुनी, फिर ब्लू, फिर ग्रीन, फिर येलो, फिर ऑरेंज और फिर रेड। तो रेड की जो वेवलेंथ है लैम्डा वो सबसे अधिक, और जो वायलेट है बैंगनी उसकी सबसे कम। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। दूरदृष्टि दोष में प्रतिबिंब निम्नलिखित पर बनता है: रेटिना पर, रेटिना के आगे, रेटिना के पीछे या फिर अन्य बिंदु पर। तो दोस्तों दूरदृष्टि दोष में जो वस्तु का प्रतिबिंब है वो रेटिना के पीछे बनता है। तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। कैसे दोस्तों? दो तरह के दृष्टि दोष होते हैं। ये मान लिया महिला की आंख है, जो निकट दृष्टि दोष है उसको कहते हैं मायोपिया, मायोपिया का मतलब मेरा पिया। जब नई नई शादी होती है तो महिला को जब अपने जो उसका वर होता है उसमें लगने लगता है कि यही मेरा पिया है, तो इसका मतलब क्या है, वो आँख के नज़दीक दिखाई देने लगता है। होता नहीं है, आंतरिक रूप से नहीं होता, लेकिन नई नई शादी होती तो इसलिए उसको नज़दीक दिखाई देता है, तभी वो कहती है मेरो पिया। तो उसको केवल और केवल नज़दीक की ही वस्तु दिखाई देती है। निकट दृष्टि दोष में निकट की ही वस्तु दिखाई देती है, और निकट की वस्तु दिखाई देती है तो इसका जो प्रतिबिंब है वो सामने बन जाता है। ये रेटिना है आँख का, तो यहाँ पर सामने प्रतिबिंब बन जाता है। तो कहेंगे कि निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, केवल और केवल निकट की वस्तु दिखाई देती है, मेरा पिया ही दिखाई देता है। अब वो भी मेरी आंखों के सामने, मतलब उसका प्रतिबिंब रेटिना के सामने बनता है। लेकिन दूर दृष्टि दोष में इसके अपोजिट कंडीशन हो जाएगी। क्या, केवल और केवल दूर की वस्तु दिखाई देगी, यही पिया जो है दूर चला जाएगा, हाइपर मेट्रोपिया जिसको कहते हैं। तो ये केवल और केवल दूर ही दिखाई देगा, अगर ये पास भी आएगा तब भी पास नहीं दिखेगा, है ना, दूर गया तो गया। तो इसमें क्या होगा, अपोजिट कंडीशन, एक तो दूर वाली हो गई, दूसरी क्या है, ये जो प्रतिबिंब है ये रेटिना पे ना बनकर यहाँ बनने लगता पीछे। तो ये दोनों फैक्ट याद रखिएगा। एक तो प्रतिबिंब दूर दृष्टि दोष में रेटिना के पीछे बनता है, रेटिना के पीछे, और दूर दृष्टि दोष में केवल और केवल दूर की ही वस्तु दिखाई देती है, निकट की नहीं दिखाई देती है। आगे बढ़ते हैं। सफ़ेद प्रकाश में उपस्थित निम्नलिखित रंगों में से कौन सा रंग सीसा के प्रिज्म के द्वारा सबसे कम विचलित होता है? तो जिसकी वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होगी वो कम विचलित होगा, लाल रंग। ठीक है, तो बी। कुछ और चीज़ें बता दूं दोस्तों, हनीला, हनीला, हनीला को दोस्तों प्राथमिक रंग कहा जाता है। हा का मतलब हरा, नी का मतलब नीला और ला का मतलब लाल, इन तीनों के संयोग को क्या कहा जाता है? प्राथमिक रंग। याद कर लीजिएगा, प्राथमिक रंग, प्राइमरी कलर्स। ऐसे ही दोस्तों आगे बढ़ते हैं, याद नहीं आ रहा, एक और फैक्ट था। तो इसमें क्या हो जाएगा, आंसर बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? मनुष्य का कान एक हज़ार हर्ट्ज पर सबसे सुग्राही होता है, ये कथन गलत है। मनुष्य की आंख लाल रंग के लिए सबसे अधिक सुग्राही होती है। सुनने की दृढ़ता, सुनने की दृढ़ता एक बटा दस सेकेंड होती है। दृष्टि की दृढ़ता एक बटा सोलह सेकेंड होती है।
तो इसमें दोस्तों कौन सा सही हो जाएगा, कौन सा सही नहीं ये बताना है। तो इसमें दोस्तों बी वाला ऑप्शन सही नहीं है। मनुष्य का कान जो है वो एक हज़ार से पाँच हज़ार हर्ट्ज की आवृत्तियों हेतु सबसे सुग्राही होता है, मोस्ट सेंसिटिव। बाकी तीनों कथन ठीक हैं। मनुष्य की आंख पीले हरे रंग के लिए सबसे सुग्राही होती है। अभी आपको मैं जो ऊपर फैक्ट बताना चाहता था वो यहीं पर आ गया। जो पहले रंग दिखाई देता है, मनुष्य की आंख सबसे पहले देखना चाहती है, सबसे पहले संवेदनशील हो जाती है जिसके प्रति, तो वो क्या है? पीला। देखिए पहले, पहले में क्या है? पा का मतलब पीला, हा का मतलब हरा। तो पीले और हरे रंग के लिए मनुष्य की आंख सबसे अधिक सुग्राही होती है, याद रखिएगा। तो पहले इसको याद कर लीजिए और हनीला इसको याद कर लीजिए। यही सब चीज़ें दोस्तों आपको और लोगों से यूनिक बनाती हैं। कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे? बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों, और अक्सर ये परीक्षा में पूछ लिया जाता है और अक्सर लोग इसको गलत कर देते हैं। तो कैसे याद इसको तैयार करेंगे? एक फार्मूला होता है C C upon five equals to F minus thirty two upon nine. अब क्या कहा गया है? कहा गया है कितना तापमान होने पर पाठ्यक्रम सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमापियों में एक ही होंगे। तो सी को, सी की जगह एफ रख देना है। दोनों में क्या कहा गया? एक ही होंगे। तो सी की जगह हम क्या करेंगे? एफ रख देंगे यहाँ पर। अब इसको हल कर लेंगे। जब हल करेंगे तो नौ से एफ की गुणा हो जाएगी, तो यहाँ F upon five equals to C minus thirty two upon five. C तो नहीं था यहाँ पर, एफ था और ये नाइन था, तो नाइन एफ इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगी, nine F equals to five F minus पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह, एक सौ साठ। और ये वाला फाइव जब इधर आ जाएगा तो नौ में से पाँच एफ चला जाएगा तो कि, कितना बचेगा? चार एफ। और इधर कितना बचेगा? ये माइनस का वन सिक्सटी। चार से ये चार चौका सोलह और बचा जीरो मर गया, माइनस का फोर्टी। तो फ़ारेनहाइट में कितना होगा? माइनस का फोर्टी। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। तो आंसर ये हो जाएगा।
स्वचालित इंजनों हेतु निम्नलिखित में से कौन सा एक हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है? तो एथिलीन ग्लाइकॉल। ठंडे क्षेत्रों में जो वाहन चलते हैं, आपने देखा होगा वाहनों में उनको कूल करने के लिए कूलेंट पड़ता है, लेकिन ठंडे क्षेत्रों में वो जम जाता है, इसीलिए वो जमे ना, उसके लिए हिमरोधी जमने के खिलाफ एक एजेंट मिलाया जाता है, उसको कहते हैं एथिलीन ग्लाइकॉल कूलेंट में। तो आंसर बी सही हो जाएगा। हल्के रंगीन कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है। हल्के रंग ऊष्मा को कम अवशोषित करते हैं। ठीक बात है दोस्तों, क्योंकि हल्का रंग जो है, जो विकिरण है वो, वो उसको बहुत कम अवशोषित करता है, सफ़ेद रंग जिसको कहेंगे। जो काला रंग है वो बहुत ज़्यादा विकिरण को अवशोषित करता है और काले रंग में दोस्तों सबसे ज़्यादा गर्मी लगेगी, इसलिए आपने देखा होगा कि लोग गर्मियों में काले रंग के कपड़ों को कम पहनते हैं। तो कथन और कारण दोनों सही हैं और व्याख्या भी है। श्वेत वस्त्र काले वस्त्रों की अपेक्षा ठंडे होते हैं क्योंकि वे पूर्ण प्रकाश अवशोषित कर लेते हैं। जी नहीं, वे प्रकाश अविच्छेदन रोकते हैं, वे सूर्य के प्रकाश को पूर्णतया ठंडा करते हैं, वे संपूर्ण प्रकाश को परावर्तित कर देते हैं। यही विकल्प सही है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट, कृष्ण छिद्र ब्लैक होल एक ऐसा खगोलीय अस्तित्व है जिसे दूरबीन से दूरबीन से नहीं देखा जा सकता। कारण, क्योंकि कृष्ण छिद्र पर गुरुत्वीय क्षेत्र इतना प्रबल होता है कि यह प्रकाश को भी बच निकलने नहीं देता, बहुत ज़्यादा डेंसिटी होती है, प्रकाश भी पास नहीं होगा। और कोई चीज़ हमको कब दिखाई देती है? जब उस चीज़ से प्रकाश की किरणें आती हैं तब हमको दिखाई देती है, और जब प्रकाश ही पार नहीं होगा तो कहाँ से दिखेगा? तो इसीलिए वो हमको दिखाई नहीं देता, क्योंकि ये प्रकाश को भी अपने अंदर से पलायित नहीं होने देता है। तो कथन और कारण दोनों सही है और व्याख्या भी कर रहा है, तो इस तरह से आंसर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा। महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए निम्नलिखित में से किस यंत्र का इस्तेमाल किया जाता है? वैसे तो राडार का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन यहाँ पर सोनार का इस्तेमाल किया जाता है। सोनार, सो का मतलब साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। तो समुद्र में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति का पता लगाने के लिए सोनार का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। निम्नलिखित में से किसे, किसके लिए माध्यम आवश्यक नहीं है?
विकिरण, संवहन, चालन इनमें से कोई नहीं। तो विकिरण के लिए माध्यम आवश्यक नहीं है, बाकी चालन के लिए भी आवश्यक है माध्यम, संवहन के लिए भी माध्यम आवश्यक है। सबसे ज़्यादा आवश्यक है गैस का होना, तभी संवहन और ये जो दूसरी क्रिया है क्या, चालन हो पाएगा, क्योंकि गैस में क्या होते हैं, छोटे छोटे पार्टिकल होते हैं। ध्वनि की प्रबलता निम्नलिखित में से मापी जाती है काहे के द्वारा? आवृत्ति, वेग, आयाम या तरंग दैर्ध्य। तो ध्वनि की प्रबलता जो है वो आयाम के द्वारा मापी जाती है, प्रबलता अथवा मृदुता। चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात को नहीं सुन सकते क्योंकि वहाँ पर निर्वात होता, वायुमंडल नहीं है। और ध्वनि को चलने के लिए क्या है दोस्तों, माध्यम की आवश्यकता होती है। निर्वात होने की वजह से ध्वनि नहीं पहुँच पाती है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक। तो इस तरह से विकल्प बी सही आंसर हो जाएगा क्योंकि वहाँ पर वायुमंडल नहीं है। टेलीविज़न ग्राही के दूरस्थ नियंत्रण में किस प्रकार की वैद्युत चुंबकीय विकिरण प्रयोग में लाई जाती है? तो दोस्तों रिमोट की बात हो रही है यहाँ पर, तो रिमोट में जो विकिरण इस्तेमाल होता है वो अवरक्त इंफ्रारेड विकिरण होता है। तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। टेलीविज़न प्रसारणों में श्रव्य संकेतों को प्रेषित करने के लिए प्रयुक्त तकनीक है आयाम आरोपण, स्पंद संकेत आरोपण, आवृत्ति आरोपण या समय विस्तार गुणन। तो दोस्तों आयाम आरोपण जो है, माफ कीजिएगा, आवृत्ति आरोपण श्रव्य संकेतों को प्रेषित करने के लिए आवृत्ति आरोपण का इस्तेमाल होता है। इसकी इंग्लिश सर्च कर लीजिएगा, तब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक सितार में किस प्रकार की ध्वनि तरंगें, जैसे यहाँ पर क्वेश्चन का है क्या रहा है, जब टीवी चलाते हैं तो जो आवाज़ आती है उसके लिए कौन सी तकनीकी इस्तेमाल की जाती है और उस पर जो फोटो आता है, चित्र आता है, उसके लिए कौन सी तकनीकी इस्तेमाल की जाती है, बस यही पूछा गया है। एक सितार में किस प्रकार की ध्वनि तरंगें उत्पन्न होती हैं? एक सितार में दोस्तों, सितार आप बजाते हैं तो सितार कैसे, उसका जो वायर है वो कैसे हिलता है, ऐसे ऐसे हिलता है, और ऐसे ऐसे जो गति करती हैं तरंगें उनको कहते हैं अनुप्रस्थ तरंगें। तो अप्रगामी एवं अनुप्रस्थ तरंगें जो हैं वो सितार में उत्पन्न होती हैं। अप्रगामी, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य क्या होती हैं? अनुदैर्ध्य तरंगें ऐसी होती हैं जो सीधे सीधे कंपन करती हैं, इस तरह से आगे की ओर ऐसे बढ़ती चली जाती हैं।
विद्युत धारा को देखते हैं। प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को दिष्ट धारा विद्युत धारा में परिवर्तित किया जाता है। एसी को डीसी में कन्वर्ट किया जाता है। एसी जो बिजली होती है, लाइट जिससे करंट लगता है, और डीसी दिष्ट धारा जिसको कहते हैं, जो चार्जर हमको देता है निकाल के। तो एसी को डीसी में कौन कन्वर्ट करता है? डायनमो नहीं करता है, ये डीसी ही बनाता है, मोटर भी नहीं करता है। रेक्टिफायर दोस्तों, तो इसका मतलब क्या हुआ, चार्जर में रेक्टिफायर तकनीकी का इस्तेमाल होता है, तभी वो एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। इसीलिए आपने देखा होगा चार्जर की पिन को पकड़ने से करंट नहीं लगता है। बैटरी में भी डीसी होता है, इसलिए बैटरी को पकड़ने पे करंट नहीं लगता है। दो एक जैसे बल्ब को किस प्रकार जोड़ने पर अधिक रोशनी मिलेगी? दोनों श्रेणी क्रम में जुड़े हों, दोनों समांतर क्रम में जुड़े हों। तो दोस्तों इसमें सही उत्तर हो जाएगा दोनों समांतर क्रम में जुड़े हों तब ज़्यादा रोशनी होगी। अगला क्वेश्चन, विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित युक्ति है कौन सी? धारामापी, विभव मापी, विद्युत मोटर और डायनमो। तो दोस्तों डायनमो भी प्रेरण पर आधारित है और विद्युत मोटर भी। यदि आपने इसको अपने सामने से खुला देखा होगा तो आपने देखा होगा इसमें एक अंदर निकलता है जिसमें तार लिपटे हुए होते हैं। एक शाफ्ट होती है उसमें इस तरह से तार लिपटे रहते हैं और इसके चारों ओर मैग्नेटिक फील्ड स्थापित किया जाता है। तो यहाँ पर प्रेरण उत्पन्न हो जाता है, चुंबकीय प्रेरण, इसको आर्मेचर कहा जाता है। यही जब घूमता है तब करंट बनती है। तो ये डायनमो में भी होता है और विद्युत मोटर में भी होता है। तो इस तरह से सी और डी दोनों सही होंगे। कथन ए और कारण वाला क्वेश्चन है, तड़ित चालकों को बनाने में लोहे की छड़ों की अपेक्षा तांबे की छड़ों को वरीयता दी जाती है, क्योंकि लोहे की तुलना में तांबा विद्युत का अधिक सुचालक है और वायुमंडलीय परिस्थितियों में सरलता से ऑक्सीकृत नहीं होता। आप सभी जानते हैं जैसे ही जल जलवाष्प की जलवाष्प के संपर्क में लोहा आता है तो उसमें जंग लग जाती है, तो इससे क्या होता है, उसका क्षरण होने लगता है, इसलिए लोहा इस्तेमाल नहीं करते हैं। लेकिन कॉपर में ये नहीं होता है, कॉपर की जो चालकता है वो लोहे से अधिक होती है। और कॉपर से भी ज़्यादा चालकता किसकी होती है, चांदी की। तो आपके जहन में एक सवाल बनता होगा कि चांदी के तार क्यों नहीं बनते, तो चांदी बहुत महंगा पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, कथन भी ठीक है और कारण भी ठीक है, और कारण जो है वो कथन की व्याख्या कर रहा है, तो आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन ट्रांजिस्टर का एक महत्वपूर्ण भाग है? तो दोस्तों आर्सेनिक नहीं, आस्मियम भी नहीं, जर्मेनियम है और एक और है सिलिकॉन। सिलिकॉन ट्रांजिस्टर या फिर कहें सेमीकंडक्टर। तो सेमी ट्रांजिस्टर का एक भाग क्या होता है? जर्मेनियम होता है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म नहीं सुमेलित है? मेसान की खोज दोस्तों युकावा ने की थी, सही है। पॉजिट्रॉन की खोज जो है वो एंडरसन और हेस ने की थी, ये भी सही है। सूर्य और तारों में ऊर्जा उत्पादन मतलब नाभिकीय संलयन की बात हो रही है, इसकी खोज बेथे ने की थी। और क्या बचा है? यूरेनियम तत्वों का संश्लेषण की खोज फर्मी ने की थी। यही कथन गलत है, यही विकल्प गलत है। तो इस तरह से कौन सुमेलित नहीं है? डी वाला सुमेलित नहीं है, तो आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तो ये जो परा यूरेनियम तत्वों के संश्लेषण की बात जो है, खोज जो है किसने की थी? सीबोर्ग ने की थी। सूर्य से उत्पन्न ऊर्जा का स्रोत है क्या दोस्तों? नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर, न्यूक्लियर फ्यूजन। दो हल्के नाभिक इकट्ठे होकर एक बड़े नाभिक का निर्माण करते हैं तो उसको नाभिकीय संलयन कहा जाता है। और हाइड्रोजन बम की जो अवधारणा है वो, वो नाभिकीय संलयन पर ही आधारित है। हाइड्रोजन बम का आविष्कार किसने किया था? एडवर्ड टेलर ने किया था। ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जाता है। तो इस तरह से ऑप्शन बी सही हो जाएगा। रेडियोधर्मिता के संदर्भ में कौन से कथन सही है? टेल बर्ड को पकड़ा करिए, यहाँ पर नहीं भी लगा हो सकता है। तो रेडियोधर्मिता एक नाभिकीय गुण है, सही बात है। नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर हाइड्रोजन बम बनाया गया, अभी ऊपर बता चुका हूँ। हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन के आधार पर बनाया गया है। नाभिकीय संलयन में क्या होता है? दो छोटे छोटे नाभिक इकट्ठा होकर एक बड़ा नाभिक बनाते हैं, जबकि विखंडन में क्या होता है? एक बड़ा नाभिक विखंडित हो जाता है छोटे छोटे हिस्सों में। तो ये दूसरा वाला कथन गलत हो जाएगा, पहला वाला सही हो जाएगा। तो इस तरह से ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नाभिकीय विखंडन पर दोस्तों क्या आधारित है? एटम बम नाभिकीय विखंडन की अभिक्रिया पर आधारित है। और इसकी खोज किसने की थी? ओपेन, ओपेनहाइमर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कलपक्कम प्रसिद्ध है काहे के लिए? परमाणु शक्ति संयंत्र के लिए या फिर न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए, रक्षा प्रयोगशाला के कारण, रॉकेट प्रक्षेपण केंद्र के कारण, अंतरिक्ष केंद्र हेतु। दोस्तों कलपक्कम जो है वो परमाणु शक्ति संयंत्र के कारण प्रसिद्ध है। तो ये दोस्तों कहाँ अवस्थित है ये भी याद रखिएगा, तमिलनाडु में।
अगला क्वेश्चन, नाभिकीय संलयन रिएक्टरों के विषय में कथनों पर विचार करना है। वे भारी नाभिकों के विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। ऊपर बता चुका हूँ कि वो नाभिकीय विखंडन नहीं, नाभिकीय संलयन पर कार्य करते हैं। तो पहला कथन तो गलत हो गया। साधारणतया उनकी टोक मार्क डिजाइन एक विशेष प्रकार की डिजाइन होती है जो टेम्परेचर को अवशोषित कर लेती है, तो उनकी टोकमैक डिजाइन होती है, एकदम सही है। वे बहुत अधिक तापक्रम पर कार्य करते हैं, ये कथन भी सही है। आप जानते हैं नाभिकीय संलयन जो है वो क्या करता है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर प्रोड्यूस करता है, तभी तो सूरज और जो तारे हैं वो चमकते हैं, तो वे बहुत ज़्यादा तापक्रम पर कार्य करते हैं। तो दो और तीन दोनों कथन ठीक हो जाएंगे, तो इस तरह से ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अब कंप्यूटर के सवाल देख लेते हैं। एक बात और है, कंप्यूटर इतना पढ़ के काम नहीं चलेगा। कंप्यूटर के लिए आपको साइंस का घटना चक्र पूर्वावलोकन में जो भी क्वेश्चन दिए गए हैं कंप्यूटर के, सबको चाट जाइए। उसमें खासकर जो यूपीपीसीएस के द्वारा क्वेश्चन पूछेंगे जितनी भी परीक्षाओं में, उन सबको खूब चाट जाइए, और हो सके तो सारे स्टेट के चाट जाइए। तो उससे क्या होगा, कम पढ़ के आप अच्छा कर जाएंगे। कंप्यूटर का पिता किसे माना जाता है? तो ये तो बहुत बच्चा सवाल है, चार्ल्स बैबेज को। World wide web W W एक हाइपर मीडिया सिस्टम है, क्योंकि यह एक तो इसकी फुल फॉर्म पूछ ली जाती, तो क्या है इसकी full form? World wide wide web, किसकी? डब्ल्यू डब्ल्यू की फुल फॉर्म पूछ ली जाती है। और इसके आविष्कारक भी पूछ लिए जाते हैं, टिम बर्नर्स ली करके है कुछ नाम उनका, याद नहीं आ रहा है, ली लगा हुआ है, आप जान रहे होंगे। तो क्योंकि यह हाइपर फास्ट है, दूसरे कंप्यूटर संसाधनों को जोड़ता है, वीडियो सामग्री को केवल प्राप्त करने में प्रयोग किया जा सकता है, इनमें से कोई नहीं। तो डब्ल्यू डब्ल्यू आप कोई भी वेबसाइट जब डालते हैं तो उसके शुरू में इतना लिखा रहता है डब्ल्यू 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 डॉट, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये दूसरे कंप्यूटर संसाधनों को जोड़ता है। इंटरनेट पर जितने भी सोर्स हैं उन सबको आपसे कनेक्ट करा देता है। तभी तो आप कोई एक वेबसाइट डालते हैं तो दुनिया भर की वेबसाइटें खुल के आ जाती हैं उसी सब्जेक्ट से संबंधित जो चीज़ आप सर्च करते हैं। तो इसका क्या मतलब हुआ कि डब्ल्यू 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 दूसरे कंप्यूटर संसाधनों को जोड़ता है, तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम विकसित किया गया माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा, आईबीएम द्वारा, ए टी एंड टी के द्वारा, एचपी के द्वारा। तो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा ऑपरेटिंग सिस्टम विकसित किया गया। कंप्यूटर में स्मृति के प्रकार हैं सेमीकंडक्टर, मैग्नेटिक, सर्वर और ऑप्टिकल, आप जान ही रहे हैं कि सर्वर का संबंध जो है इससे कतई नहीं है, तो जो तीन बच्चे हैं वही सही हो जाएंगे। तो ऑप्शन जो है वन टू फोर मतलब सी वाला सही हो जाएगा। डब्ल्यू एल एल का अर्थ क्या होता है? Without lever line, within local line, wireless in local loop या फिर वायरलेस इन लॉन्ग लाइन। तो इसका डब्ल्यू एल एल का अर्थ हो जाएगा विद इन लोकल लाइन, माफ़ कीजिएगा वायरलेस इन लोकल लूप। दरअसल कंप्यूटर में मेरा भी हाथ तंग है तो उसको दिल पे मत लीजिएगा। कंप्यूटर में शब्द की लंबाई नापी जाती है बिट्स से, बाइट से, मिलीमीटर से या फिर मीटर से। इसकी सबसे छोटी इकाई जो है वो बिट्स है और उसके बाद बाइट है। तो एक आठ बिट जो है एक बाइट के बराबर होते हैं और एक हज़ार चौबीस बाइट एक किलो बाइट मतलब के बी के बराबर होते हैं। जब कोई वीडियो आप डाउनलोड करते हैं तो पहले वो के बी से शुरू होती है। हालांकि अब फाइव जी आ गया है, लेकिन वहाँ भी आपको अगर आप ऊपर स्पीड देखते होंगे तो के बी की दिखाता है, फिर जैसे ज़्यादा मिलती है तो फिर एम बी की आने लगती है और एम बी के बाद गीगा जी बी की आने लगेगी। लेकिन अभी बहुत लंबी यात्रा तय करने की ज़रूरत है, तब उसको देखने, देखने को मिलेगा। माउस क्या है? Memory, CPU, input device, output device. ऐसी डिवाइस जो कंप्यूटर में कुछ घुसा देती हैं, जैसे माउस है, आप बाहर से कुछ भी वहाँ पर जो है ऑपरेट कर सकते हैं स्क्रीन पर, तो वो क्या हो जाएगी? इनपुट डिवाइस। तो माउस क्या हो जाएगा? Input device. कंप्यूटर में प्रयुक्त माउस की बॉडी लगभग चालीस वर्ष पूर्व बनाई गई थी। उस समय यह कैसी थी, काहे की बनी थी? तो लकड़ी की बनी थी। अगला क्वेश्चन, वीडियो लंबी हो गई होगी तो घबराने की आवश्यकता नहीं है, दो की स्पीड पे देखिएगा, लेकिन गुणवत्ता से कोनो समझौता नहीं होगा। लाइफ लाइफाई के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आई एस में क्वेश्चन ये पूछा गया है। लाईफाई का विस्तृत रूप लाइट फिडेलिटी है, सही है। भारत में लाईफाई का सफल परीक्षण उनतीस जनवरी दो हज़ार अठारह को सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने किया था। अब देखिए इसी मंत्रालय को पकड़ लीजिए, सूचना मंत्रालय ने किया था, इसको ध्यान से पढ़िएगा। लाईफाई द्वारा दस जीबी पर सेकेंड डेटा को एक किलोमीटर की परिधि में भेजा जा सकता है। इसका क्रियान्वयन ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क द्वारा किया जाता है। तो ये कथन सही नहीं है दोस्तों। इसका क्रियान्वयन जो है कुछ विशेष प्रकार के बल्ब होते हैं उन्हीं के द्वारा किया जाता है, इसीलिए इसकी फुल फॉर्म जो है वो लाइट फिडेलिटी है।
तो एक तो डी वाला सही नहीं है और दूसरा बी वाला भी सही नहीं है, क्योंकि इसका परीक्षण जो है वो सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने नहीं अपितु किसने किया था? केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा इसका परीक्षण किए जाने का उल्लेख है, जबकि इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा इसका परीक्षण किया गया था। तो दो कथन उसके गलत हैं विकल्प, लेकिन आप केवल उसको जान जाइए, लाईफाई को जाने रहिए, वो जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम नहीं करता है, ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क द्वारा उसका क्रियान्वयन नहीं किया जाता है। Indian Institute of Remote Sensing कहाँ स्थित है? अहमदाबाद, देहरादून, श्रीहरिकोटा या फिर इनमें से कोई नहीं? तो देहरादून में स्थित है। एक एमबी मेमोरी है किसके बराबर? अभी आपको ऊपर भी बता चुका हूँ। एक एमबी जो है वो किसके बराबर हो जाएगी? एक हज़ार चौबीस किलोबाइट्स के। और एक हज़ार जो चौबीस एमबी होगा वो किसके बराबर हो जाएगा? एक जीबी। निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही नहीं है? एक बाइट आठ बिट्स के बराबर होता है, सही है। एक किलोबाइट एक हज़ार चौबीस बाइट्स, एक के बी। और ठीक है, एक गीगाबाइट जीबी की बात हो रही है, एक हज़ार चौबीस किलो बाइट्स, यही गलत है दोस्तों, यहाँ पर एम बी होना चाहिए था, अभी ऊपर आपको बता चुका हूँ। और एक टेराबाइट जो है वो एक हज़ार चौबीस गीगाबाइट के बराबर होता है। तो इस तरह से ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। एल ए एन का तात्पर्य क्या है? Large area network, local area network, L A N जिसको लान भी कहते हैं, तो इसका तात्पर्य लान से है, local area network. Option B सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही नहीं है? ईमेल इलेक्ट्रॉनिक मेल को संदर्भित करता है, ईमेल इलेक्ट्रॉनिक मेल को संदर्भित करता है, या फिर अगला question W W W world wide web को संदर्भित करता है, यह कथन ठीक है। सीपीयू कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट को संदर्भित करता है, और ए एल यू की फुल फॉर्म है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। हिंदी में कहें ये अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट को संदर्भित करता है। तो 2021 में पूछा गया है और इसमें जो सही नहीं है वो क्या होगा? सीपीयू जो है वो कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट को संदर्भित करता है। मतलब सीपीयू की full form control processing unit है, तो यही गलत है, कंट्रोल नहीं, यहाँ पर होगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो कंट्रोल की जगह सेंट्रल यहाँ, यहाँ पर चिपका चिपका दीजिएगा, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। निम्न में से कौन सा कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? प्रिंटर है, माउस भी है, कीबोर्ड भी है, जो छुई, जो चीज़ें छुई जा सकें कंप्यूटर की तो वो हार्डवेयर हो जाएंगी, और जो अंदर की चीज़ है वो है कंपाइलर। ये कंपाइलर क्या करता है? कंप्यूटर भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को किसी दूसरी भाषा में बदल देता है, अंदर की बात है। ऐसी युक्ति जो आंकड़ों को आवेगों में परिवर्तित करती तथा उन्हें टर्मिनल से कंप्यूटर को और कंप्यूटर से टर्मिनल को टेलीफोन लाइन पर संप्रेषित करती है, तो ऐसी कौन सी युक्ति है, जुगाड़ है? चुंबकीय डिस्क, माइक्रो कंप्यूटर दोनों नहीं है। फिर है सीडी रोम, ये भी नहीं है। मॉडम ये है दोस्तों। मॉडम का काम क्या है? एनालॉग सिग्नलों को डिजिटल में तथा डिजिटल सिग्नलों को एनालॉग में बदलने का काम मॉडम करता है। मॉडम एक हार्डवेयर युक्ति है जो जोड़ती है किसको? सीपीयू और सीआरटी को, जी नहीं। प्रिंटर और मुख्य स्मृति को, जी नहीं। टेलीफोन लाइन और कंप्यूटर को, जी हाँ। इनपुट और आउटपुट युक्तियों को, जी नहीं। तो इस तरह से ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। रोम मेमोरी है दोस्तों, केवल पढ़ने के लिए, केवल लिखने के लिए, लिखने व पढ़ने दोनों के लिए, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो री रोम का मतलब क्या होता है? रीड ओनली मेमोरी, केवल पढ़ने के लिए। तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर शब्दावली में यूएसबी का पूर्ण रूप क्या होता है? यूनिवर्सल सीरियल बस या फिर यूनिवर्सल सेट बस या फिर यूनिफाइड सीरियल बस या फिर अनडिफाइंड सीरियल बस। तो दोस्तों इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। यूएसबी का मतलब होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। बहुत ही बारीकी से कंफ्यूज कर रहे हैं, देखिए यहाँ पर यूनिफाइड है और पहले वाले में क्या है? यूनिवर्सल। तो बहुत ही चौकन्ने होकर।
विकल्पों को देखने की ज़रूरत है। सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली जिसे उपयोगकर्ता के ईमेल का पता ज्ञात करने के लिए प्रयुक्त करते हैं वह क्या है? लॉगिन, पासवर्ड, फिंगर या फिर आर्ची। तो दोस्तों फिंगर शब्दावली को उपयोगकर्ता के ईमेल का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है, तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? गणना, मापन, विद्युत, लॉजिकल सिद्धांत पर। जी हाँ दोस्तों, तो ये लॉजिकल सिद्धांत पर कार्य करता है। आईआरसी का तात्पर्य क्या है? Internet real time communication IRC, internet relay chat, internet real time chat या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इंटरनेट रियल टाइम चैट जो है इसकी फुल फॉर्म नहीं होगी दोस्तों, इंटरनेट रिले चैट होगी। आईआरसी की इंटरनेट रिले चैट। ये क्या है दोस्तों? दुनिया भर के लोगों को एक ही समय में बातचीत करने की सुविधा देती है इंटरनेट रिले चैट। रट जाइएगा, सबको रेलती है। कंप्यूटर अपनी शक्ति प्राप्त करता है गति से, शुद्धता से और स्मृति से, तभी कंप्यूटर कंप्यूटर है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सभी से अपनी शक्ति प्राप्त करता है। ईरान के कंप्यूटरों में पकड़ा गया स्टक्सनेट वर्म है क्या? इंटरनेट कार्य को गति प्रदान करने का एक हार्डवेयर, नाभिकीय सेंट्रीफ्यूजों को नष्ट करने का एक द्वेषपूर्ण प्रोग्राम, हैकिंग को अप्रभावी बनाने का एक सॉफ्टवेयर या फिर बीपीओ का कार्य लेने की एक विधि। तो दोस्तों नाभिकीय सेंट्रीफ्यूजों को नष्ट करने का एक द्वेषपूर्ण प्रोग्राम, क्योंकि जो ईरान है दोस्तों वो अपने यहाँ परमाणु परीक्षण कर रहा है और चोरी छिपे कर रहा है, तो इसी गतिविधि पर नज़र रखने के लिए उसके यहाँ के कंप्यूटरों में ये चीज़ इंस्टॉल कर दी गई थी, वर्म या फिर कृमि, जिसका उद्देश्य था नाभिकीय सेंट्रीफ्यूजों को नष्ट करना। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। करंट अफेयर्स का सवाल है, बस जाने रहिए, रिपीट नहीं होगा। लिखित प्रोग्राम जिसके कारण कंप्यूटर वांछित तरीके से कार्य करते हैं कहलाता है कोड्स, इंस्ट्रक्शंस, सॉफ्टवेयर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हैं ये सॉफ्टवेयर होता है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो दो दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अंतरिक्ष और प्रौद्योगिकी को देखते हैं।
मिलान करना है। क्यूरियोसिटी रोवर दोस्तों ये क्या है? ये यूएसए का मंगल ग्रह अन्वेषी यान है। रुस्तम दोस्तों आप लोगों ने फिल्म देखी होगी और इसने एक वो कहावत है हमारे यहाँ, फौजी फौज में पड़ोसी मौज में। तो रुस्तम की वाइफ का अफेयर जो है दूसरे से होता है। तो हमारी सरकार ने क्या किया है, रुस्तम जो है एक ऐसा ही मानव विहीन अंतरिक्ष यान बना दिया, एक एक वायुयान बना दिया मानव रहित, ये वाला डीआरडीओ ने बना दिया कि जाओ तुम फौजियों की पत्नियों की निगरानी करो। तो ये रुस्तम क्या है? मानव रहित वायुयान। इसको केवल और केवल याद रखने के लिए बताया है, दिल पे मत लीजिएगा। रुस्तम अब भूलेंगे नहीं। आकाश टू क्या है दोस्तों? नासा का बुध ग्रह अन्वेषी अंतरिक्ष यान। तो बुध ग्रह दोस्तों कौन सा हो जाएगा? मैसेंजर। बुध ग्रह अन्वेषी यान मैसेंजर हो जाएगा। मैसेंजर मतलब मरकरी, मरकरी बुध को इंग्लिश में मरकरी कहते हैं। आकाश टू क्या बचा? आकाश टू क्या बचा? आकाश टू टेबलेट बची है, बस इसको टेबलेट से जोड़ दीजिएगा। <coughs> टेबलेट कंप्यूटर है। फिर क्या है? दाविन दाविंची और वेराइटस नासा द्वारा घोषित दो नए मिशन हैं। करंट अफेयर्स का सवाल है दोस्तों, शुक्र ग्रह से संबंधित हैं। ये सब आपको अचूक मार्ग सामग्री में कराया था। अंतरिक्ष यान पृथ्वी पर उतरते समय कुछ क्षण के लिए भू स्टेशन से रेडियो संपर्क खो देते हैं, कारण दिया है। अब जैसे ही कारण है तो एक क्वेश्चन उठाइए, क्योंकि जब एक अंतरिक्ष यान पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करता है तो यान की सतह का तापमान बढ़ जाता है। क्यों दोस्तों? क्योंकि वायुमंडल में छोटे-छोटे कण होते हैं, वो जब यान की सतह से टकराते हैं तो रगड़ होती है और रगड़ से क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है और उसके चारों ओर की वायु जो है वो आयनित हो जाती है। तो जो यान है वो किंग कर्तव्य विमूढ़ हो जाता है, मतलब उसको नहीं सूझता कि किधर जाएं, तब उतनी देर के लिए वो राम भरोसे हो जाता है। तो कथन और कारण दोनों सही हैं और व्याख्या भी कारण कथन की कर रहा है। तो इस तरह से ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। एक भूस्थिर कृत्रिम उपग्रह का आवर्तकाल कितना होता है? तो 24 घंटे। जैसा कि नाम से विदित है, भूस्थिर जो हमारी पृथ्वी है उस पर स्थिर कर दिया जाता है, मतलब ये पृथ्वी की गति के साथ ही रोटेट करता है, तो किसी खास क्षेत्र का ही ये ठीक से चित्र लेता है। जियो स्टेशनरी सैटेलाइट इसको कहते हैं।
जैसे यहाँ पर स्थापित है तो पृथ्वी ऐसे घूमेगी तो ये पॉइंट भी आगे बढ़ता चला जाएगा उसी स्थान के साथ। तो ये कितनी ऊंचाई पर स्थापित होते हैं दोस्तों जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है। पैंतीस हज़ार आठ सौ किलोमीटर या कहीं कहीं आपको मिलेगा छत्तीस हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किए जाते हैं। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। इसरो का हेडक्वार्टर दोस्तों कहाँ है? बेंगलुरु में। आई यू सी ए, ये तो नहीं पता भाई हमको भी। फिर क्या है? आई यू ए सी, ये भी नहीं पता है। B S S C, Vikram Sarabhai space centre, ये कहाँ है? तो विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर दोस्तों तिरुवनंतपुरम केरल में है। तो दो पकड़ लीजिए, दो ही से काम चल जाएगा और ऑप्शन ए सही हो जाएगा। बाकी आई यू सी ए देख लें, inter university centre for astronomy and astrophysics, ये पुणे में है। और आई यू ए सी जो है इंटर यूनिवर्सिटी एक्सीलरेटर सेंटर, ये नई दिल्ली में है। और भाभा विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है बी एस एस सी, वो केरल में है। और अंतरिक्ष विज्ञान के जनक कौन कहे जाते हैं? विक्रम साराभाई। ठीक है, विक्रम जो है हमारा, जो आप लोगों ने देखा होगा रोड पे एक बड़ा वाला टेंपो चलता है पीला वाला, उसको विक्रम कहते हैं। तो विक्रम जो है वो सारे जहां मतलब अंतरिक्ष में पहुंच पहुंच जा रहा है, अंतरिक्ष में चलने लगेगा। काय के माध्यम से? अंतरिक्ष कार्यक्रम के माध्यम से। तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष विज्ञान के जनक। एक मिनट, इसमें कंफ्यूजन हो रहा है, विक्रम साराभाई और एक और हैं, खैर इस पॉइंट को छोड़ दीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? विक्रम साराभाई और होमी जहांगीर भाभा दोनों को लेकर कंफ्यूजन हो रहा है, तो इस वाले पॉइंट को छोड़ दीजिएगा, फिर क्लियर करा दूंगा किसी दिन। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र अहमदाबाद में है, राष्ट्रीय दूर संवेदन केंद्र हैदराबाद में, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन उपग्रह केंद्र श्रीहरिकोटा, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ये तिरुवनंतपुरम में है, अभी ऊपर भी देखा तो ये कथन भी ठीक है, सी वाला भी ठीक है। राष्ट्रीय दूर संवेदन केंद्र हैदराबाद यही वाला ठीक नहीं है। एक मिनट, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ये भी वाला ठीक नहीं है, ये श्रीहरिकोटा में ना होकर बेंगलुरु में है, ऊपर भी आपको बताया है। तो इस तरह से ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। किस सिद्धांत पर जेट इंजन कार्य करता है? रैखिक संवेग संरक्षण, कोणीय संवेग संरक्षण और अभी आपको ऊपर भी ये क्वेश्चन बताया, ऊर्जा संरक्षण या द्रव्यमान संरक्षण। तो रैखिक संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर जेट इंजन कार्य करता है, तभी वो ऊपर के लिए थ्रस्ट के माध्यम से बढ़ता चला जाता है। चीन में मिसियस उपनाम से एक प्रणाली विकसित की गई जो एक प्राचीन संगीत प्रणाली है। जी नहीं, एक क्वांटम उपग्रह संचार प्रणाली है, एक कंप्यूटर गेम है। जी नहीं, तो एक कंप्यूटर, एक क्वांटम उपग्रह संचार प्रणाली है जो वहाँ के एक खगोलविद हैं, एक दार्शनिक है मिसियस, उन्हीं के नाम पर इसका नाम मिसियस रखा गया था। स्ट्रेटोलाइट क्या होता है दोस्तों? स्ट्रेटो जैसे समताप मंडल को इंग्लिश में कहते हैं स्ट्रेटोस्फेयर। तो स्ट्रेट स्ट्रेटोलाइट का संबंध किससे होगा? इसी से होगा, समताप मंडल से। तो समताप मंडल का ऊपरी बैंड जी नहीं, समताप मंडल का सबसे निचला बैंड ये भी नहीं, अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित वायुपोत, यही कथन सही हो जाएगा। स्ट्रेटोलाइट अधिक ऊंचाई पर समताप मंडल में स्थापित एक वायुपोत है जो विभिन्न प्रकार के बेतार संचार सिग्नलों को प्रसारित करने के लिए जिम्मेदार होता है। तो स्ट्रेटोलाइट कहाँ है? समताप मंडल में। G S L V D two जो हाल ही में कक्ष में प्रक्षेपित किया गया था, एक क्या है? रक्षा उपग्रह है, अन्वेषण उपग्रह है या संचार उपग्रह है या यातायात उपग्रह है? तो G S L V D two ये करंट अफेयर्स का सवाल है दोस्तों, इसको छोड़ दीजिए। नासा के किस अंतरिक्ष यान ने चंद्रमा पर जल के होने की पुष्टि की है? तो सोफिया यान ने चंद्रमा के सतह पर जल के होने की पुष्टि की है, याद रखिएगा। काक और सूची दी गई है, मिलाना है। काकरापार क्या है दोस्तों? एक न्यूक्लियर पावर स्टेशन है काकरापार। पोखरन क्या है? परमाणु बम विस्फोट स्थल। रॉकेट प्रमोचन केंद्र कौन सा है? देख लेते हैं। थुम्बा रॉकेट प्रमोचन केंद्र है। और श्रीहरिकोटा क्या है? उपग्रह प्रमोचन स्टेशन। तो इस तरह से आप सही इसको कर सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? त्रिशूल क्या है?
सतह से सतह प्रक्षेपास्त्र, पृथ्वी सतह से वायु प्रक्षेपास्त्र, नाग एंटी टैंक प्रक्षेपास्त्र, पिनाका हल्का वायु युद्धक। तो नाग जो है वो एंटी टैंक प्रक्षेपास्त्र है, याद रखिएगा। त्रिशूल भगवान के हाथ में है और भगवान है धरती पर, भगवान अगर चलाएंगे तो कहाँ चलाएंगे? हवा में। तो त्रिशूल जो है वो सतह से हवा में मार करने वाला प्रक्षेपास्त्र है, ना कि सतह से सतह पर। ऐसे ही दोस्तों त्रिशूल क्या है? टैंक रोधी प्रक्षेपास्त्र। पृथ्वी क्या है? माध्यमिक परास प्राक्षेपिक निकाय। तो पहले का तो प-, ए का एक हो गया है। अग्नि क्या है? लघु परास सतह से वायु प्रक्षेपास्त्र। तो ये क्या हो जाएगा? नाग। अभी हम लोग ऊपर बात करिए। अग्नि क्या हो जाएगा? सतह से सतह प्रक्षेपास्त्र। इस तरह से जब मिलाएंगे तो आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। उस प्रक्षेपास्त्र का नाम बताएं जिसका परीक्षण भारतीय वैज्ञानिक व रक्षा अधिकारियों, ये हटाइए, ये नहीं पूछा जाएगा। आधुनिक ब्रह्मोस पराध्वनिक मिसाइल जैसी प्रौद्योगिकी भारत ने संयुक्त रूप से किसके साथ विकसित की है? संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, फ्रांस, जापान। तो रूस के साथ मिलकर विकसित की है। रूस की एक नदी है मस्कावा, उसी के नाम पर इसका जो टाइटल है मोस, और भारत की जो ब्रह्मपुत्र है उसका लिया गया है ब्रह्म। मस्कावा से मोस और ब्रह्मपुत्र से लिया गया ब्रह्म, दोनों को मिला दिया गया तो हो गया ब्रह्मोस। और इसी के निर्माण का एक सेंटर यूपी के लखनऊ में स्थापित किया गया है, ये बात भी याद रखना। दोस्तों लंबी वीडियो हो गई है। ब्रह्मोस क्या है? एक वायुयान, एक कंप्यूटर वायरस, एक प्रक्षेपास्त्र, एक पनडुब्बी। तो विकल्प सी सही आंसर हो जाएगा, एक प्रक्षेपास्त्र है। 15 अक्टूबर 2020 को भारत ने निम्नलिखित में से किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया? ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, करंट अफेयर्स का शुद्ध क्वेश्चन है। विश्व की विशालतम दूरबीन कौन सी है? तो दोस्तों आइस क्यूब जो है वो विश्व की विशालतम दूरबीन है। भाप के इंजन का आविष्कार किसने किया था? बहुत बच्चा सवाल है, जेम्स वाट ने किया था। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। फिर है निम्नलिखित में से किसने एक्स किरणों का आविष्कार किया था? रदरफोर्ड, रांटजेन, मैक्सवेल या फिर टोरिसेली। तो रांटजेन ने, विलियम रांटजेन ने एक्सरे किरणों का आविष्कार किया था।
खोज के अनुसार कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले ट्रांजिस्टर आया था। आप लोगों ने घर पे यदि टीवी देखी होगी, उसकी प्लेट देखी होगी, तो उसमें एक इस तरह का लगा होता था, इसको कहते थे ट्रांजिस्टर। तो ट्रांजिस्टर सबसे पहले आया। उसके बाद डायोड, जिसको डाइबोट भी कहते थे, बैटरी चार्ज करते थे। ये थोड़ा बीच में मोटा हुआ करता था और इस तरह से पूंछ होती थी। इसमें करंट का फ्लो एक ही तरफ होता है, इधर इस तरफ से इस तरफ के लिए। अगर इधर से जोड़ेंगे तो इधर नहीं होगा। इसको बैटरी चार्ज करने में लोग इस्तेमाल करते थे। तो उसके बाद डायोड आया, तो ए के बाद बी आएगा। दो को ही पकड़ के देख लेते हैं, बात बनी नहीं भाई। बी पहले आया, ए बाद में आया है। डायोड पहले आया, ट्रांजिस्टर बाद में आया है। खैर इस तरह के प्रश्न <laughs> छोड़ने के लिए होते हैं। हाँ, तो सबसे पहले डायोड आया, ट्रांजिस्टर उन्नीस सौ सैंतालीस में आया जब देश आज़ाद हुआ। इंटीग्रेटेड परिपथ आईसी उन्नीस सौ अट्ठावन में आई। टीवियों की जो ब्लैक एंड वाइट टीवियाँ होती थीं उनकी सबसे ज़्यादा आईसी ही फूकती थी, लाइट चली जाती थी। और एसएमडी सतह पर लगने वाले अवयव 1960 के दशक में आया। तो इसको रट जाइएगा। कि स्मृति में 28 फरवरी प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। रमन प्रभाव दिवस, प्रथम कृत्रिम उपग्रह आर्यभट्ट का प्रक्षेपण या ए एस एल वी का सफल प्रक्षेपण या होमी जहांगीर भाभा का जन्मदिन। तो रमन प्रभाव दिवस दोस्तों इसी दिन 28 फरवरी को वेंकट रमन जो भारतीय वैज्ञानिक थे उन्होंने रमन प्रभाव की खोज की थी। इसी उपलक्ष्य में 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। 1930 में इन्हें फिजिक्स का नोबेल प्रदान किया गया था। तो आंसर ए हो जाएगा। प्रसिद्ध भारतीय डॉक्टर सी वी रमन को उनके कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था 1930 में। भारत में परमाणु ऊर्जा का जनक वैज्ञानिक किसे कहा जाता है? सतीश धवन, होमी जहांगीर भाभा, डॉक्टर के एस कृष्णा या फिर कोई नहीं। तो परमाणु ऊर्जा का जनक, परमाणु प्रकृति में परमाणु, तो परमाणु प्रकृति में है परम अणु, तो प्रकृति का मतलब सारे जहान की बात हो रही है, जहाँ की बात हो रही है तो मतलब होमी जहांगीर की बात हो रही है। तो परमाणु ऊर्जा का जनक कौन हुए? होमी जहांगीर भाभा। अब देखिए यहाँ पे क्लियर हो रहा है। और यदि बात की जाए अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक तो वो कौन होंगे? विक्रम साराभाई। जो धरती पे चलता है विक्रम पीला वाला, वो कहाँ पहुँच जा रहा है? आसमान में, अंतरिक्ष में।
तो विक्रम साराभाई अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक, और यदि परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम के जनक की बात की जाए तो वो होमी जहांगीर भाभा, क्योंकि जो एटम है, जो परमाणु है, वो पूरे जहान में व्याप्त है, ऐसे याद रखिएगा। बहुचर्चित गॉड पार्टिकल है क्या? न्यूट्रिनो, लेप्टॉन्स, हिग्स बोसान या फिर मेसांस। तो जो मेसांस, जो हिग्स बोसान है वो गॉड पार्टिकल के नाम से जाने जाते हैं। इनमें से मूलभूत कण कौन सा है? न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, पाई मेसान या फिर क्वार्क। तो ये जो क्वार्क है यही मूलभूत कण है। इसके साथ ही लेप्टॉन भी मूलभूत कण होता है। तो क्वार्क और लेप्टॉन मूलभूत कण माने जाते हैं। ये ज्योग्राफी का सवाल दे दिया है। आइसोबार, समान वायुदाब वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को आइसोबार कहते हैं। आइसोहाइट, समान ऊंचाई वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को आइसोहाइट कहते हैं। आइसोहेलाइन, समान लवणता वाले स्थानों को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसको आइसोहेलाइन कहते हैं। आइसोबात, समान गहराई मिलाने वाली, समान गहराई वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा आइसोबात कही जाती है। तो जो ऑप्शन सी है वही सुमेलित नहीं है, यही आंसर हो जाएगा। एटम बम निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? आपको ऊपर भी बता चुका हूँ, नाभिकीय विखंडन। एटीएम से क्या तात्पर्य है? ऑटोमेटेड टेलर मशीन। बहुत ही बच्चा सवाल है, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। वैज्ञानिक प्रबंधन का जनक किसे माना जाता है? एफ डब्ल्यू टेलर को वैज्ञानिक प्रबंधन का जनक माना जाता है। ऊर्ध्वाधर तल पर क्षैतिज तल में कोणीय दूरी को मापने में प्रयुक्त होने वाला यंत्र कौन सा है? बेबेल प्रोट्रैक्टर, अल्टीमीटर, सिंक्लाइन या फिर थियोडोलाइट। तो थियोडोलाइट ऊर्ध्वाधर तल एवं क्षैतिज तल में कोणीय दूरी को मापने में प्रयुक्त होता है। रिंगलमैन स्केल का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके घनत्व मापने में होता है? कोहरा, ध्वनि, प्रदूषण या फिर धुआं। तो दोस्तों कोहरा, माफ कीजिएगा, धुआं मापने में रिंगलमैन स्केल का इस्तेमाल होता है। धुआं आपने देखा होगा रिंग बनते हैं, ऐसे धुएं का ही रिंग बनता है, तो रिंग को धुएं से जोड़ दीजिएगा। तो इस तरह से दोस्तों हम लोगों ने पूरा भौतिक विज्ञान कंप्लीट कर लिया है।
यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए। और स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और ज़बरदस्त रहिए और अपने काम में व्यस्त भी रहिए। इसी कामना के साथ आपको ढेर सारा धन्यवाद। और एक बात और, आपको कल ही अचूक मारक सामग्री मिल जाएगी, निश्चिंत रहिएगा। और यूपी पर भी आपको जल्द ही वीडियो मिलने लगेगी। जो यूपी का हम लोग जीएस चला रहे हैं परीक्षा वाणी से, उसका निचोड़ आपको लगातार उपलब्ध करा दूंगा। तो फटाफट हम लोग अगले सात से आठ दिनों में पूरा कवर कर लेंगे और ये वाला भी हिस्सा जो बचा है उसको भी कवर कर लेंगे। तो धन्यवाद।